प्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस वीडियो में हिंदी के एक और महत्पुन पार्थ भारत से हम क्या सीखे के काफी महत्पुन 20 अब्जेक्टी प्रशन हम आपको बताएंगे और ये जो 20 अब्जेक्टी प्रशन है ये बोड परिक्षाओं मे बार बार पूछे जाते हैं तो एक भी प्रशन प्लीज आप लोग स्कीब मत किजिएगा वीडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक देखिएगा और इस भी सुब्जेक्टी प्रशन में से जो भी प्रशन है आपको याद नहों तो प्लीज आप लोग उसे नोटिफीकेशन पहुंशता रहें और जितना भी हम आपको अबजेक्टीव प्रशन बताएंगे वो NCRT पैटर्न के अधार पर ही बताएंगे तो विडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अन तक जरूर देखिएगा आईए सुरू करते हैं पहले नंबर प्रशन से औ इहाँ पर आपको बताना है कि भारत से हम क्या सीखे के लेखक कौन हैं तो इसके लेखक मैक्स मूलर हैं इससे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option क्या हो जाएगा बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने दो नंबर दो नंबर प्रशन है कि मैक प्रशने इसे आपको याद रखना है कि मैक्स मूलर कहा के रहने वाले थे ए उपसे ने भारत के बी उपसे ने पाकिस्तान के सी उपसे ने जर्मनी के डी उपसे ने अमेरिका के यहां पर आपको बताना है कि मैक्स मूलर कहा के रहने वाले थे तो मैक्स मूलर जर्मनी के रहन कहां बसती है ये भी काफी महत्पुड प्रशने इसे भी आपको याद रखना है कि भारत में सरवाधिक अबादी कहां बसती है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने चार नंबर चार नंबर प्रशने कि सच्चा भारत कहां बसता है ये भी काफी महत्पुड प्रशने ये आपके बोर्ड परिक्षा के लिए तो इसे भी आप लोग याद रखियेगा कि सच्चा भारत कहां बसता है यहाँ पे C बिल्कुली सही हो जाएगा काफी महत्पुड महत्पुड प्रशने है तो एक भी प्रशने प्लीज आप लोग स्कीब मत किजिएगा विडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंतक जरूर देखियेगा आईए देखते हैं अगला प्रशने पांच नंबर पांच नंबर प्रशने की भारत से हम क्या सीखे पार्ट कौन सी बिद्धा है ए उपसेने कहानी है बी उपसेने निबंध है सी उपसेने साच्छतकार है डी उपसेने भासड है यहाँ पर आपको बताना है कि भारत से हम क्या सीखे पार्ट कौन सी बिद्धा है तो यह भासड है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर डी उपसन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने छे नंबर प्रशने है कि मैक्स मूलर को बेदानतियों का बेदानती किस ने कहा काफी महत्पुड प्रशने इसे आपको याद रखना है कि मैक्स मूलर को बेदानतियों का बेदानती किस ने कहा ए उपसने विवेकानंद ने बी उपसने रामानुजी चारे ने सी उपसने संकरा चारे ने डी उपसने महात्मा गाधी ने यहाँ पर बताना है कि Max Muller को बेदान्तियों का बेदान्ति किस ने कहा तो विवेका नंद ने कहा इसे आपको याद रखना है यहाँ पर E-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने साथ नंबर प्रशने कि दारिस क्या है काफी महतपुड प्रशने इसे आपको य जाद रखना है कि दारिस क्या है A-Option ने सोने के सिक्के हैं B-Option ने चांदी के सिक्के हैं C-Option ने पितल के सिक्के हैं D-Option ने लोहे के सिक्के हैं यहाँ पर आपको बताना है कि दारिस क्या है तो दारिस क्या है सोने के सिक्के हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पर E- option बिल्कूली सही हो जाएगा ये देखते हैं अगला प्रश्ण आठ नंबर और आठ नंबर प्रश्ण है यहाँ पर देखिए आठ नंबर प्रश्ण है कि Warren Hastings कहा का governor general था काफी महत्पुण प्रश्ण है और यह आपके बोड़ परिक्षा के लिए महत्पुण है कि Warren Hastings कहा का governor general था A option भारत का बीओप से ने यूनान का C उपसे ने सिरलंका का D option जर्मनी का यहाँ पर आपको बताना है कि Warren Hastings कहा का governor general था तो जो Warren Hastings था यह भारत का governor general था इसे आपको याद रखना है यहाँ पर यहाँ पर एउपसन बिलकूली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण नौ नमबर और नौ नमबर प्रश्ण है कि पारसी धरम के संस्थापक कौन है यहां पर आपको बताना है कि पारसी धरम के संस्थापक कौन थे ए उपसे ने बोध बी उपसे ने जैन सी उपसे ने बैदिक डी उपसे ने जर्थ यहाँ पर आपको बताना है कि जो पार्सी धरम है इसके संस्थापक कौन है तो पार्सी धरम के संस्थापक जर्थुष्ट है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 10 नंबर 10 नंबर प्रशने की किस गवर्नर जनरल के समय 172 दारिश नामक सुने के सिक्का मिला ए उपसे ने करनावालिस बी उपसे ने विलियम बैटिक सी उपसे ने डलहौजी डी उपसे ने हैस्टिंगस तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस गवर्नल जनरल के समय 172 दारिश नामक सुने के सिक्का मिला था तो वार परस के पास इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D option बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशनी 11 नंबर 11 नंबर प्रशन है कि Max Muller के अनुसार सरवाधिक संपदा और प्राकृतिक संदरे से परिपूर कौन सा देश है काफी मातपड प्रशन है इसे आप को याद रखना है कि Max Muller के अनुसार सरवाधिक संपदा और प्राकृतिक संदरे से परिपूर कोई सा देश है ए उप से भारत वी और जर्मनी सी ने यूनान डी और आफ्रीका तो आपको बताना है कि मैक्स मूलर के अनुसार सरवाधिक संपदा और प्राकृतिक संदरे से परिपूर देश कौन सा है तो अपना देश भारत है इससे आपको याद रखना है यहाँ पे ए उप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रशन बारा नंबर 12 नंबर प्रशन है कि मैक्स मूलर ने काली दास के किस पुस्तक का जर्मनी भासा में अनुवाद किया काफी महत्पुड प्रशन है यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर ने काली दास के किस पुस्तक का जर्मनी भासा में अनुवाद किया A उपसे ने रगवन सम, B उपसे ने मेघदूतम, C उपसे ने अभीग्यान सकुन्तलम, D उपसे ने रमायण तो यहाँ पर आपको बताना है कि मैक्स मूलर ने काली दास के किस पुस्ता का जर्मनी भासा में अनुवाद किया था तो मेघदूत का किया था, इसे आपको याद रखना है, नहीं यहाँ पर B उपसें क्या हो जाएगा, बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं, अगला प्रशने 13 नंबर, 13 नंबर प्रशने काफी महतपुण है कि हरकस कौन थे काफी महतपुण प्रशने 13 नंबर, यहाँ पर आपको बताना है कि हरकस कौन थे, A उपसें भू बैग्यानिक, B उपसें वनस्पती बैग्यानिक, C उपसें जन्तू बैग्यानिक, D उपसें विधी बैग्यानिक आप आपको बताना है कि हरकस कौन थे तो जो हरकस थे ये वनस्पती वेग्यानिक थे इसे आपको याद रखना है यानि यहाँ पर B-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा काफी महतपुड महतपुड प्रशन है तो एक भी प्रशन प्लीज आप लोग इसकी मत किजिएगा विडियो आपको बताना है कि विशाल भारत में किस चीज का खान है तो विशाल भारत में प्राकृतिक सुसमा का खान है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 15 नंबर 15 नंबर प्रशन है कि सर विलियम जौन समुंदरी यातरा करके भारत कब पहुँचे काफी महतपुड प्रशन है इसे आपको याद रखना है कि सर विलियम जौन समुंदरी यातरा करक बारत कब पहुँचे तो 1783 इसे में पहुँचे भारत इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 16 नंबर 16 नंबर प्रशन है कि Max Muller ने कठ और केन उपनिसत का अनुद किस भासा में किया काफी महतपुड प अधिने संस्क्रिट भासा में D-Option जर्मनी भासा में तेहाँ पर आपको बताना है कि Max Muller ने कठ और केन उपनिसत का अनुद किस भासा में किया तो जर्मनी भासा में किया इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला 17 नमबर 17 नमबर प्रशने की मुंडा किस देश की जाती है काफी महतपुड प्रशने इसे आपको याद रखना है कि मुंडा किस देश की जाती है ए उपसे ने चीन की वी उपसे ने भारत की सी उपसे ने मंगोल की डी उपसे ने मुलतान की तो यहाँ पर आपको बताना है कि मुंडा किस देश की जाती है तो जो मुंडा है ये भारत की जाती है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर B option बिलकुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रशन 18 नंबर 18 नंबर प्रशने कि प्लेटू का सम्मंद किस देश से है काफी महतपुड प्रशने है कि प्लेटू का सम्मंद किस देश से है A option इटली से B option इस्पेन से C option इभारत से D option इउनान से तो यहाँ पर आपको बताना है कि प्लेटू का सम्मंद किस देश से है तो प्लेटू का सम्मंद यूनान से है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option क्या हो जाएगा बिल्कुली सही हो जाएगा और ये भी प्रशन आपके board परिक्षा के लिए काफी महत्पुर है तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 19 नमर 19 नमर प्रशन है कि महरानी Victoria ने Knight की उपाधी किसे परदान की थी काफी महत्पुर परशने इसे भी आपको याद रखना है कि महरानी Victoria ने Knight की उपाधी किसे परदान की थी एउपसे ने Max Muller को B-Option अमरकांत को C-Option बिर्जु महराज को D-Option असुक बस्वेई को तो यहाँ पर आपको बताना है कि महरानी Victoria न Knight की उपाधी किसे परदान की थी तो Max Muller को की थी इसे आपको याद रखना है नहीं यहाँ पर E-Option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 20 नंबर और 20 नंबर प्रशने काफी महत्पुर है कि निर्वन्स बिद्या का समंध किसे काफी महत्पुर कि निर्वन्स बिद्या का समंध किसे हैं तो मानो बिज्ञान से है इसे आपको याद रखना है नहीं यहाँ पर D-Option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अंतिम प्रशने 21 नंबर 21 नंबर प्रशने है कि प्लेटो और कांट थे काफी महत्पुर प्रशने इसे भी आ प्लेटो और कांट महान दारसनिक थे इसे आपको याद रखना है नहीं यहाँ पर D-Option क्या हो जाएगा बिलकुली सही हो जाएगा इस पार्ट में यहाँ लगबग 20-22 अब्जेक्टी प्रशने थे जो हम आपको बता चुके हैं और यह काफी महत्पुर महत्पुर है और ऐसे ही प्रशने बोर्ड परिक्षाओं में पूछे जाते हैं तो इसमें से जो भी प्रशने आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पर लिख के जरूर याद कर लीजेगा और उसका समय समय पर रिविजन करते रहिएगा अगर आप लोग रिविजन न आज दिन के अंदर में सुरू होने वाला है तो आप लोग टाइम हमें बता दीजैगा कि सुबऻ आप लोग कर फरी हैं कि हम आपको सबजेक्टिव प्रशन बता सके एकदम सुरू स 일बाह सब्जेक्टिव प्रशन यहाँ पे आपको बताय जाएगा तो आपलोग हमें कॉम परहाचुके हैं इसका आंसर आप लोग गलत मत बताईएगा कि सेयन सहाब की कार किस रंग की थी यहां पर देखिए वीडियो को लाइक नहीं किये तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा आपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर किजिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ओल पे दबा लिजिएगा ताकि जब भी लाइफ क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे और डेली साम साथ बजे लाइफ क्लास होता है तो आप लोग लाइफ class का time या यहाँ पर class होता है उस वीडियो का link हम वहाँ पर share करते हैं और आने वाले समय में जब इसका PDF भी बन जाएगा तो उसको उसी group में डाल दिये जाएगा तो आप लोग उस group में जरूर जूड़ी जाएगा अगर आप boy हैं यानि आप लड़के हैं जुरूर जूड़ी है थैंक यू फूर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना दियान रखिए मन लागे पढ़ाई कीजिए ठीक के रेंट बाए